हाय एवरीवन, स्वागत है आपका अपने चैनल सरकारी नौकरी में। और आज हम लोग पढ़ेंगे UP BOARD INTERMEDIATE CLASS ELEVENTH का प्रोज। और प्रोज में हम लोग चैप्टर टू पढ़ रहे हैं जिसका नाम है फॉरगेटिंग। फॉरगेटिंग का अर्थ होता है भूलना और इसके राइटर हैं रॉबर्ट लिंड। अभी तक हम लोग तीन पार्ट पढ़ चुके हैं, part one, part two, part three. आपकी लास्ट पार्ट फोर की बारी है। तो आइए शुरू करते हैं पैसेज। से स्टार्ट है। द क्वेश्चन माने प्रश्न, वेदर माने या तो या कि क्या होता है। द पोजीशन माने अधिकार, ऑफ ए गुड मेमोरी माने अच्छी यादों की। तो अगर अच्छी यादों के अधिकार पे प्रश्न किया जाए कि अच्छी याद किस किस अधिकार के अंतर्गत आते हैं, तो is all together माने हमेशा साथ साथ, डिजरेबल मतलब होता है वांछनीय, तो हमेशा साथ साथ चलते हैं। अगर प्रश्न किया जाए तो ये मिलेगा कि अच्छी यादें और उनके अधिकार ये दोनों साथ साथ चलते हैं क्योंकि ये वांछनीय होते हैं। हैज माने पास रखना होता है, ऑफन माने प्रायः, बीन डिस्कस्ड मतलब बोले जाते हैं, कहे जाते हैं, संवाद करना होता है डिस्कस में। तो अगर प्रश्न किया जाए कि अच्छी याद क्या होता है, तो अच्छी याद और उसके अधिकार जो होते हैं वो साथ साथ चलते हैं और हमेशा कहे भी जाते हैं। एंड मैन माने व्यक्ति, विथ फैलिएबल माने कमजोर, निम्न, मेमोरीज माने यादों वाले, और वे व्यक्ति जो कमजोर याद वाले होते हैं, कम याद वाले होते हैं, हैव समटाइम्स माने कभी कभी, ट्राइड मीन्स प्रयास करते हैं, to make out a case एक मामले को करने का प्रयास करते हैं। कैसा मामला करने का प्रयास करते हैं? फॉर दियर सुप्रियारिटी माने अपनी उत्कृष्टता दिखाना चाहते हैं। मतलब एक आदमी जो कमजोर याद वाला होता है, एक आदमी जिसका याद जो होता है वो कम होता है दूसरे के अपेक्षा, वो क्या करता है, वो अपने आप को महान दिखाने की कोशिश करता है। वो दिखाना चाहता है कि मैं सबसे ज़्यादा अच्छी याद वाला हूँ। ऐसा क्यों है, आइए जानते हैं। ए मैन मीन्स एक आदमी, दे से माने वे कहते हैं, who is a perfect remembering machine. Who माने जो, इज माने है, ए परफेक्ट माने पूरी तरह से, रिमेम्बरिंग माने याद करने की, मशीन माने मशीन। राइटर कहते हैं कि अगर एक आदमी जो याद करने की मशीन है, मतलब उसे सब कुछ याद रहता है, कभी कुछ नहीं भूलता है, इज सेल्डम माने कभी नहीं, कभी कभी या कभी नहीं। ए मैन माने आदमी ऑफ द फर्स्ट इंटेलिजेंस, वो भी प्रथम बुद्धिमत्ता का व्यक्ति नहीं होता है। राइटर कहते हैं कि एक आदमी जो याद करने की मशीन है वो भी प्रथम बुद्धिमत्ता का नहीं है, वो भी सबसे ज़्यादा बुद्धिमान नहीं है। माने वे कहते हैं वेरियस केसेस, बहुत सारे मामले, अब चिल्ड्रन माने बच्चों के, और मेन माने व्यक्तियों के, बहुत सारे व्यक्तियों और बच्चों के मामलों में कहते हैं कि वह व्यक्ति जो कमज़ोर याद वाला है और अपने आप को अच्छा साबित करने वाला है, या एक आदमी जो याद करने की मशीन है वो भी प्रथम बुद्धिमत्ता का नहीं है।
क्योंकि वे कहते हैं कि बहुत सारे केसों में, चाहे बच्चे के हों या बड़े लोगों के हों, who had marvellous memories, जिनके पास अद्भुत शक्तियाँ होती हैं याद करने की, हर एक चीज़ याद रखते हैं। एंड who, और वे लोग, इट माने फिर भी, यहाँ तक कि had no intellect to speak of, और कुछ लोग, और कुछ लोगों के अंदर इतनी योग्यता नहीं रहती है कि वे इत-, बता सकें कि मैं पिछले समय में कहाँ था या मैंने पिछले समय क्या किया था, उनको ये भी याद नहीं रहता है। ऐसे लोग भी हैं। यहाँ तक कि that means की ऑन the whole माने संपूर्ण, the great माने बड़े बड़े राइटर्स मीन्स लेखक, एंड द ग्रेट माने बड़े बड़े कंपोजर्स मतलब रचनाकार, रचयिता, ऑफ म्यूजिक माने संगीत के, have been main माने व्यक्ति होते हैं, विद एक्सेप्शनल मतलब विलक्षण, असाधारण, अपवाद वाले होते हैं, पावर ऑफ मेमोरी, उनकी जो यादें होती हैं वो अपवाद वाली होती हैं। कह रहे हैं अगर ऐसे व्यक्ति की बात करें जैसे कि महान कवि हो गए या महान लेखक हो गए, संगीतज्ञ हो गए, ये लोग जो होते हैं ये विलक्षणी प्रतिभा के धनी होते हैं, मतलब इनकी यादें जो होती हैं सबसे सुपरनेचुरल होती हैं, हर एक चीज़ को बारीकी से याद रखते हैं। The poets माने कवि, I have known माने मुझे पता है, हैव हैड बेटर मेमोरीज, काफ़ी अच्छी याद वाले होते हैं, देन द स्टॉक ब्रोकर्स, जो शेयर दलाल होते हैं ना, शेयर वाले, मार्केटिंग वाले, उनसे काफ़ी अच्छी याद वाले होते हैं वकील जो कवि होते हैं। कवियों की यादें जो होती हैं शेयर दलालों के यादों से काफ़ी अच्छी होती हैं। The poet I have known, जैसा कि मुझे कवियों के बारे में पता है, हैव हैड बेटर मेमोरीज, अच्छी याद वाले होते हैं, then the stock brokers have known, जितना कि मार्केटिंग वाले दलाल जो जानते हैं उससे ज़्यादा कहीं कवि अच्छी याद वाले होते हैं। मेमोरी माने यादें, इंडीड माने वास्तव में, इज माने होती हैं, हाफ माने आधी, the substance माने सार, पदार्थ, ऑफ their art माने उनकी कला का, सब्सटेंस माने यहाँ भाग बोलेंगे। तो यादें तो उनकी कला का आधा भाग है, वही कला है उनकी, याद करने की तरीका। कवियों को एक ऑन the other hand दूसरी तरफ स्टेटसमैन राजनेताओं की बात कर लें, सीम टू हैव एक्स्ट्राऑर्डिनरी, वे असाधारण बैड मेमोरीज, खराब याद वाले होते हैं। अकॉर्डिंग टू राइटर, नेताओं के बारे में अगर बात किया जाए तो लेखक कह रहे हैं जो, अ, राजनेता होते हैं, नेता लोग होते हैं, उनकी यादें जो होती हैं काफ़ी ख़राब होती हैं। राइटर कह रहे हैं लेट मान ले, मान लो टू स्टेटसमैन, दो राजनीतिक व्यक्ति हैं, अटेम्प्ट टू रिकॉल, उन्हें याद करने का प्रयास करने दो, कहो कि याद करें, क्या याद करें, the same event, एक ही घटना को। रो दो राजनीतिक लोगों को बैठाओ और उनसे बोल दो कि एक ही घटना को आप याद करिए, उनको अच्छे से बताइए what happened, क्या हुआ था। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के तौर पे एक एग्जाम्पल के तौर पे एक उन्हें आइडिया दे दिया जाए किस टॉपिक पे बोलना है। तो एट सम कैबिनेट मीटिंग, किसी कैबिनेट मीटिंग, किसी केंद्रीय सभा का अगर कोई बात, कोई मामला अगर उनके सामने रख दिया जाए और पूछा जाए कि इसके बारे में अच्छे से बताइए, एंड ईच ऑफ देम, उनमें से प्रत्येक विल टेल यू, आपको बताएगा, दैट मीन्स की the other story is so inaccurate, दूसरे की जो स्टोरी है काफ़ी इनएक्यूरेट है, काफ़ी गलत है। दैट आइदर्स, जबकि दूसरा ही has a memory like a sieve, और बताएगा दूसरे की जो यादें हैं वो चलने की तरह है, जैसे चलनी होता है, चाल देते हैं, सब कुछ निकल जाता है, उसी की तरह। अगर कैबिनेट मीटिंग का कोई एग्जाम्पल ले लिया जाए, बोला जाए उन्हें कहानी बताए उसके बारे में कि क्या हुआ था उस मीटिंग में, तो एक दूसरे को बताएंगे कि उनकी कहानी कितनी गलत है और एक दूसरे के ऊपर आरोप लगाएंगे उनकी याद जो है एक चलने की तरह है। आर इज एन अडेसियस, अथवा निडर है, बनावटी है, अडेसियस परवर्टर, अथवा उसको निडर रूप से, साहसी तरीके से उसे झूठ बोलने वाले में आ, गिना जाएगा। परवर्टर मीन्स बदल देना, मतलब किसी बात को तोड़ मरोड़ के कह देना, गलत को सही साबित करने का प्रयास करना, द ट्रूथ माने सही को, तो गल, आ, सही को गलत साबित करना, गलत को सही साबित करने का प्रयास करना उनका काम होता है। द फ्रिक्वेंसी मतलब क्रम, विथ विच माने जिससे, द फैक्ट्स माने तथ्य, इन द ऑटोबायोग्राफीज आत्मकथाओं के बारे में। अगर आत्मकथाओं के बारे में तथ्य देखा जाए तो अक्सर ये सामने आता है। एंड स्पीचेस और जो भाषण होते हैं आप स्टेटस में मतलब राजनेताओं के आज चैलेंज्ड, चुनौती वाले होते हैं। अगर आत्मकथाओं के बारे में बात किया जाए या किसी स्टेटसमैन आर चैलेंज्ड, उनके जो भाषण होते हैं वे काफ़ी चुनौतीपूर्ण होते हैं और तथ्य ये बताते हैं कि एक दूसरे को आरोप लगाते हैं कि अभी तक संसार ने उनके इतना अच्छा कोई नेता पैदा करना शुरू नहीं किया है। और कवियों, बड़े कवियों की बात करें, have the genius of intellect combined, उनका बौद्धिक जो होता है काफ़ी अधिक होता है, बौद्धिकता कवियों का काफ़ी अधिक होता है। नेक्स्ट पैसेज है एट द सेम टाइम, ठीक उसी समय, ऑर्डिनरली जो साधारण रूप से, गुड मेमोरी माने अच्छी यादें, इज सो कॉमन इतनी सामान्य होती हैं, दैट मीन्स की वी रिगार्ड हम मान लेते हैं, ए मैन माने आदमी, हु माने जो, डज नॉट पॉसेस जो नहीं रख सकता है, इट एज इसेंट्रिक वो सनकी कहलाता है। ठीक उसी समय साधारण रूप से अच्छी यादें इतनी सामान्य हैं कि हम मान लेते हैं कि जो अच्छी याद वाला नहीं है, जिसे कुछ अच्छे काफ़ी देर तक याद नहीं रहता है, वो सनकी माना जाता है। जिसे कम याद रहता है, ज़्यादा दिन तक याद नहीं रहता है, उसे लोग सनकी कहते हैं कहते हैं तो पागल है, इसे कुछ याद ही नहीं रहता है। I have heard मैंने सुना है आप फादर माने एक पिता के बारे में। लेखक कह रहे हैं रॉबर्ट लिन, मैंने एक पिता के बारे में भी सुना है। अभी भुलक्कड़ों की बात चल रही है कंटिन्यू इस लेसन में कि एक से एक भुलक्कड़ है। मैंने एक पिता के बारे में सुना है हु हैविंग ऑफर्ड हु माने जो हैविंग ऑफर्ड मीन्स उसे ऑफ़र किया गया था, उसे कहा गया था to take the baby out in a perambulator कि बच्चे को, बच्चा गाड़ी में ले जाने के लिए, घुमाने के लिए। मैंने एक पिता के बारे में सुना है जिसे कहा गया कि बच्चे को ले जाओ और बच्चे गाड़ी में घुमा के ले आओ। पेरम्बुलेटर में होता है बाबा गाड़ी, शिशु गाड़ी, बच्चा गाड़ी, जो भी आप बोल सकते हैं। बच्चे गाड़ी में घुमाने के लिए बोला गया। वाज टेम्प्टेड मीन्स आकर्षित हो गया, घूम गया बाय the Sunny morning. सुबह सुबह का समय था, वो चला गया। कहाँ चला गया? The sunny morning to pause, वह रुक गया धूप में। ऑन his journey, अपनी यात्रा को रोक दिया, मतलब बच्चे को घुमाने ले गया तो वहीं रुक गया सड़क के पास। And slip into, slip into मतलब होता है घुस जाना। स्लिप इनटू क्या है? एक इडियम फ्रेज टाइप है। स्लिप इनटू का अर्थ होता है घुस जाना कहीं पर, जैसे किसी घर में घुस जाना या चूहा बिल में घुस गया, ठीक है, इस टाइप का अगर हिंदी अगर बनाने को आ रहा है या ट्रांसलेशन, तो स्लिप इनटू का क्या होता है? पब्लिक हाउस का मतलब होता है यहाँ पे जैसे ठेका या शराब की दुकान जो भी बोलते हैं, इस तरह जो फॉरेन में होते हैं तो वहाँ पे पब्लिक हाउस यूज़ करते हैं word for a glass of beer, शराब पीने। तो शराब पीने वह पब्लिक हाउस में घुस गया, बच्चे को गाड़ी किनारे लगा दिया और अपने शराब घर में घुस गया। लीविंग द परम्बुलेटर आउटसाइड, और बच्चे को वहीं बाहर छोड़ा। ही डिसअपियर्ड, और चला गया वहाँ से। ही डिसअपियर्ड मीन्स गायब होना। गायब होना है शब्द अच्छे से यूज नहीं करेंगे। गायब होने का मतलब है वो चला गया वहाँ से। शराब घर से भी शराब पी के चला गया। कैसे चला गया? Through the door of the saloon bar, वह सैलून बार के पीछे से चला गया। मतलब दरवाजे वहाँ चारों तरफ होते हैं, जो फॉरेन में जितने भी मतलब अच्छे अच्छे बड़े बड़े पब्स होते हैं या बड़े बड़े पब्लिक हाउस होते हैं, उनमें चारों तरफ दरवाजे होते हैं, मतलब इधर से कुछ उधर निकल जाओ। तो वो भी उधर गया और शराब पी करके पीछे वाले डोर से निकल गया सैलून बार से। ए लिटिल लेटर, थोड़ी देर बाद, हिज वाइफ माने उसकी पत्नी, बच्चे की माँ, had to do some shopping, कुछ शॉपिंग उसे करना था तो उसी रास्ते जा रही थी। Which took her past the public house, जो कि वह उसी पब्लिक हाउस के रास्ते से होकर ही जा रही थी। वेयर टू हर हॉरर, तब तक वह काफ़ी डर गई। डर क्यों गई? पब्लिक हाउस देख के नहीं डरी। सी डिस्कवर्ड, वह पाई हर स्लीपिंग बेबी, अपने सोते हुए बच्चे को, अपने सोते हुए बच्चे को उसी रोड किनारे परम्बुलेटर में बच्चा गाड़ी में पाई उसकी माँ।
इंडिग्नेंट, इंडिग्नेंट मतलब होता है क्रोध, काफ़ी क्रोधित होना, चेहरा पूरा लाल हो जाना, ऐसे में यूज, यूज करेंगे इंडिग्नेंट, ठीक है, एंग्री नहीं यूज करेंगे। एट हर हस्बैंड्स बिहेवियर, अपने पति के व्यवहार पर वह काफ़ी क्रोधित हो गई। शी डिसाइडेड मीन्स वह शुरू की, टू टीच माने पढ़ाना, हिम माने उसे, लेसन माने एक सबक, एक पाठ। वह सोची क्यों ना अपने हस्बैंड को एक सबक सिखा दें कि आज के बाद कभी बच्चे को ले जाने के पहले सौ बार सोचेंगे। She wheeled away, wheeled away का मतलब होता है चला के ले जाना, जैसे व्हील चेयर पर किसी को बैठ, बैठा करके और उसे कहीं ले जाया जाए एक जगह दूसरी जगह, तो उसे हम इंग्लिश में बोलेंगे व्हील्ड अवे। सी व्हील्ड अवे, वह पहिए पर चला कर ले गई, वह जो व्हील चेयर टाइप का अगर परम्बुलेटर था वो उसे ले गई बच्चे को। The perambulator picturing to herself, जब परम्बुलेटर पर ले गई तो क्या की, पिक्चरिंग टू हर सेल्फ, अपने आप में एक तस्वीर बना रही थी, मतलब दिमाग में कुछ सोच रही थी। क्या सोच रही थी? His terror, अपने हस्बैंड के टेरर, आतंक के बारे में सोच रही थी। कितना डर जाएगा वो जब बाहर निकलेगा, उसे क्या पता था, वो तो एकदम से बाहर निकल गया पीछे के डोर से। When he would come out, जब वो बाहर आएगा, उसकी पत्नी सोच रही है जब वो शराब पीकर बाहर आएगा, बच्चे गाड़ी को बच्चे सहित गायब पाएगा, तब वो काफ़ी डर जाएगा। And find the baby gone, और देखेगा बच्चा है नहीं। तो इसीलिए सी अराइव्ड होम, इसीलिए सीधे वो घर चली आई। एंटीसिपेटिंग, एंटीसिपेटिंग मतलब होता है बहाना करना, बहाना करना, जानबूझ करके अनजान बनना, ठीक है। तो अनजान बनते हुए, आशा करते हुए, विथ एंग्री रिलीज, वह सोची कि उसके चेहरे पर, अ, गुस्से का भाव होगा, घबराहट का भाव होगा। द वाइट फेस, चेहरा सफ़ेद हो जाएगा। अपने वहाँ क्या होता है, इंडिया में चेहरा लाल हो जाता है गुस्से से, वो लोग तो खुद ही लाल होते हैं, उन लोगों का सफ़ेद हो जाता है। सफ़ेद चेहरा होने का मतलब यहाँ पे यह है कि काफ़ी परेशान होना। द वाइट फेस, उसका चेहरा एकदम सफ़ेद हो जाएगा। एंड क्वेरिंग, और उसके होंठ कांपेंगे, लिप्स, होंठ, और उसके होंठ काफ़ी कांपेंगे, डर, डर जाएगा काफ़ी वो। That would soon appear with the news, और जल्दी वो आता ही होगा दौड़ते हुए। अब बस ये अपने आप को तैयार की हुई थी कि हम हंसेंगे नहीं या मुझे देख करके जान नहीं पाएगा कि बच्चा मेरे पास है। तो सोच रही थी कि अभी जल्दी जल्दी कांपते हुए आएगा और न्यूज़ सुनाएगा that the baby had been stolen, कि बच्चे को तो कोई उठा ले गया, चुरा ले गया। व्हाट वाज हर वैक्सीशन, सोचेगा कितना कष्ट में हो जाओगी तुम। दोपहर का समय था, उस समय तो सुबह, सुबह का समय था जिस समय बच्चे को लेके गया, अब दोपहर हो चुका है। When just before lunch her husband came, lunch के ठीक पहले ही उसका हस्बैंड घर में आ गया। इन स्माइलिंग चीयरफुल्ली, वो तो बिल्कुल डर नहीं हुआ था, काफ़ी खुश था, प्रसन्न था। एंड आस्किंग, पूछा, वेल अच्छा माय डियर, मेरी प्रिय, मेरी पत्नी, व्हाट्स फॉर लंच टुडे, आज क्या बनाया है खाने में? वो सीधे खाने की बात कर रहा है। हैविंग फॉरगॉटन, सब कुछ भूल गया था। ऑल अबाउट द बेबी, बच्चे के बारे में सब कुछ भूल गया था। ऐसे भी भुलक्कड़ हैं अभी धरती पे। एंड द फैक्ट माने और बातें, दैट माने ही, he had taken it out with him, और वो बिल्कुल भूल चुका था कि बच्चे को बाहर ले गया था, उसे बिल्कुल नहीं याद था। हाउ मेनी मेन, कितने ऐसे व्यक्ति होंगे below the rank of a philosopher, philosopher के लिस्ट के अकॉर्डिंग, दार्शनिक के अकॉर्डिंग कितने ऐसे व्यक्ति होंगे जो इस रैंक के नीचे होंगे, वुड बी कैपेबल माने जो क्षम्य होंगे, जो योग्य होंगे आप सच एबसेंट माइंडेडनेस एज दिस, इस भुलक्कड़पन से भी ज़्यादा भुलक्कड़ होंगे, ऐसे भुलक्कड़ी से भी ज़्यादा भुलक्कड़ी उनके अंदर होगी, ऐसे कितने व्यक्ति होंगे? क्या ऐसा हो सकता है कोई अपने बच्चे को भूल जाए? मोस्ट ऑफ अस, हम में से काफ़ी, आई फियर, मुझे लगता है, मुझे डर लगता है, आज बॉर्न मीन्स पैदा होते हैं विथ प्रोजेक्टली, प्रोजेक्टली मतलब साधारण रूप से, इफिशियंट माने कुशल, मेमोरीज माने यादों वाले। हम में से काफ़ी लोग, मुझे डर लगता है, मुझे पता है कि वो साधारण रूप से कुशल याद वाले पैदा होते हैं, अच्छी याद वालों का जन्म होता है। If it were not so, अगर ऐसा नहीं होता, अगर अच्छी याद वाले धरती पर नहीं रहते, सबके सब भुलक्कड़ रहते, तब तो कोई किसी, तब तो धरती चलती ही नहीं, तब तो संसार का नियम रुक जाता। क्योंकि कहा गया है if it were not so, अगर ऐसा नहीं होता, द इंस्टीट्यूशन ऑफ फैमिली, तो यह परिवार की संस्था कुड नॉट सर्वाइव, जिंदा नहीं रहता, मतलब यह पृथ्वी नहीं टिकती। In any great modern city, किसी भी बड़े शहर की बात कर लें तो वह शहर टिकता नहीं, वह शहर नहीं रह पाता, उस शहर का अस्तित्व समाप्त हो जाता। तो इस तरह इस पार्ट की समाप्ति होती है। तो आप लोग इस पार्ट से ज़्यादा से ज़्यादा, अ, इस पार्ट को दोहराएं, क्योंकि पार्ट काफ़ी लंबा है। कहानी को समझने का प्रयास करें, चार पाँच बार, छः बार, जितनी बार इसको पढ़ पाएँ पढ़ें, वीडियो को देखें। और कोई आपको वीडियो को लेकर कोई राय है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर, अ, हमें दें। और कोई भी अगर आपके पास कोई फीडबैक है तो भी आप कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर लिखें। धन्यवाद।